नमस्कार जीएस मतलब जनरल साइंस यानि समानेश विज्ञान का लेवल डे वाई डे बढ़ता जा रहा है हर कॉम्पिटिटिव एक्जाम में अच्छे अच्छे कुशन्स पूछे जा रहे हैं तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमने एक पीडियेफ बनाई है उस पीडिये हैं कि सबसे पहला टोपिक मतलब भौतिक विज्ञान के कुशन्स करेंगे इसमें ठीक है बहुतिक विज्ञान में सबसे पहला मात्रक एंड एकाई हर कॉम्पिटिटिव एक्जाम में अगर साइस आ रही है तो एक क्यूशन मात्रक मतलब एकाई पोँचने पूछने का जर मात्रक क्या होता है अब साथ साथ में कुशन का अंसर देते रहे हैं बल का मात्रक बल का मात्रक न्यूटन होता है कारिये का मत्रक कारिये का मात्रक जूल होता है ठीक है साथ साथ में अंसर देते रहना इंपोर्टेंट्स है सारे कुशन चालक की वेद्यूत पर्तिरोध प्रकास वर्ष को eng pero Church किस की काई परकास वर्ष होती है ठीक है फिर है कि होता क्या है परकास परकास 1 करता है मतलब परकास 1 वर्ष में कितनी दूरी तइय एक साल की हैradas नहीं इसको प्रकास वर्स भोलते हैं इसी परकार परकास वर्स होता है उसी परकार पार्ष livro अपर्षिक जो तारों समंधितु श्राइब जश्राइब और हिज्यादा होती है उसको फार्षेक में एक है यह कितना गौना होता है यह परकास वरस का 3.25 मुणा होता है तो पार्षेक बड़ा होता है सबसे कितना गुना परकास वर्ष का 3.25 ठीक है पार्षेक भी किसकी काई होगी दूरी की ठीक है जैसे परकास वर्ष है वैसे पार्षेक पार्षेक तारों की डिस्टेंस के लिए यूज होता है तो यह भी दूरी की एकाई है नेक्स्ट है वह है मापकी कौनशी काई है जो 0.3 गुणा होती है in उर वह इंच पराप्त होती है मतलब कौनशी ऐसी काई है जिसको 0.39 से गुणा करें तो इंच मिल जाएगा अपने वो तो सेंटीमेटर को मालों एक सेंटीमेटर को आप इंस में बदलोगें तो 0.39 से मल्टिप्लाई कर देना ठीक है यह हो गया अब है 6 मेटर स्वरी 6 फिट लंबे वेक्ति की उन्साइं नेनो मेटर में कितनी है नेनो मेटर होता है 10 2 जा पावर माइनस 9 ठीक है तो नेनो मेटर में करने है अपने को ओके औहूं औौके तो इसकी कई अस्वरी यह होगी 1.83 पाव ठीक है अंगे है यह हो गया अब ऍैक्स्ट करते हैं एक नेनो मेटर क्या होता है है एक नियनो मेटर होता 10 तो जब पावरर माइनस 10 to the power minus 7 अगर आपको सेंटिमेटर में लिखना नाहे में लिखना मैंने च्रह बताए अगके स्पुस्न किसके एकाई हैं बहुत savoir घर में समानतर करन में ध्यान रखना रखना यह बहुत बार पूछा जाता इसके काई एंपर होती है स्टुडेंट को बहुत डाउट रहता है प्लीज जहां रखना मेगावट वीजली के नापनी की काई है उत्पादित की जाती है ठीक है यह कुछन होगे अगला आगे बढ़ते हैं इंपोर्टेंट है सारी कुछन प्लीज जहां रखना और पढ़ते जानों कि इंको अपने को सही सुम्हैलित करना चलो मैं थोड़ा सब चोटा कर दे तो अपने को शुम्हैलित करने वाला है ठीक है ओके पहला तौरन क्या होता है ए से जिसको लिखते है इह होता है जो होता है मीटर पर थी सेकड़ स्कार ठीक है यह होता है नेक्स्ट बल बल को पता है न्यूटन में आपते हैं पीर कारी अब धात भी मैने बताय है dual में आपते हैं ठीक है उसके बाद है 45 होता है वल inटू ए ठीक है तो न्यूटन बल हो गया न्यूटन सुरीसरी बल का होंगे न्यूटन और ताइम एफ टी enfị होता है बल इन्टु समय होता है शोरी तो F T You Time second में हो गया। में स्कूष्ण द्रवयवान किलोग्राम में किलोग्राम में है किलोग्राम में तो गी दूद्ध खाते रहे ना अरमी में बढ़ती हो ना तो नेक्स द्रवेमान प्रेसर किसमें Nप Thaval ठीक है पानी का दाव इतना पासकल ऐसे लिखा होता है आप बगेरा पर किसी पर देखोगे तो ठीक है अगला कुशन बढ़ते हैं वोट गरू में जो बिजली आती है वोट नापते हैं किसकी कई हो सकती की कई है ठीक है लूट समूधरि जाज की घटि को नापने में काम लेते हैं ठीक है आजिस नेक्स्टे नोटी कल मील नो संचालgen में बीखतुरी की कई ठीक है लॉनंद आव ऐसके ठीक है किए अपनी कैलओरी कि कैलोरी को किया रखना कैलोरी कितनी कैलोरी वैसे अपने जो डेली डैली लाइफ में यूज करते हैं कि एक इन्सान स्वाषट इंसान को एतनी कैलोरी का नहीं सिप वह भी कैलोरी एती और उसमा का मतरक prin कैपनली को ऽनतर एं ओके आगे बढ़ते हैं सही सुमेलित करना है वही सेम चीज है जूल किसका आरीया का बहुत वाराज का चाहल की पानीवाले की बात है एंग्स्ट्रॉम मैं अभी ज्यस्ट बताएं और एक उपर ऐसे डोट लगा के लिख देते स्ट्रोम होता है परकास के तरंग देदेरी तरंग देदेरी की कई होती हैं यह फिंग्स्ट्रॉम परकास्स दूरी मापने में पारशक भी दूरी कOG पुल वार पिरसे देख लेते हैं कि नेक्स्ट एक Bip jaggers आप याद रखना गोड़े की पावर से नापते हैं ho здоров्त जैसे किसी मोटर पानी की अब लिखोंगी होस्पावर लिखा होता है एचीप हस पावर लिखा होता है तो यह एक सक्वावर कि किसके बराबर होता है 736 वोट के बराबर होता है important है बहुत important question है याद रखने हैं एक हुर्स पाउर 766 गर 176 वाट लो ठीक है अगला सुमेलित करने वाला सब आयो पहले ठीक है अगला कुर्शन देखते हैं आगे इंपोर्टेंट कुर्शन आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना क्योंकि आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है यह सब मिट्र में तो आप में में 10 टूस पावर माइनस टू मीटर हो गया ठीक है नेक्स्ट है डेसीबल दवनी की परबलता की कई है अस्वा सक्ती सक्ती की होस्पावर अस्वा सक्ती की बात है ओट किसकह कई लात किसकी कही है कुछ से देखो किसके कई अंटेर में जैसे अगर में पटाई को कितनेहों वहते हैं सब पता दोगा इंपोर्टन नहीं है न यहाद वन गरां पीको तेंटू जपार माइनस ट्वाल को पीको बोलते हैं ठीक है फिर एट्मोस्फेर प्रेसर मतलब पारिस्थितिक दबाओ यह इसके काई बार होती है इंपोर्टेंट है ठीक है एक किलोग्राम पर 30 cm स्कायर दाब संतुल्य एक बार के बराबर होता है इंपोर्टेंट क्यूशन है याद रखना सारे इंपोर्टेंट कुसे नहीं तेल को किसमें बैरल में आपते हैं जैसे आप याज़ कल आप सुन रहे हो कि क्रूड ओल मतलब क तो तेल वह इतना बहाव है मतलब सुनने में आता है तो तेल को नापने में बैर बैरल एक बड़ी काई होती है लगबग 169 लिटर के बराबर होती है एक लिटर अगर तेल नापने लग जाओगे तो बड़े-बड़े जो स्टोरेज के बने होए उनमें आप बहुत टाइम ल नहीं हों सबसे चोटी का ईया है ठीख थी रेकवशेक प्रवाय कि दर क्यूशंग करते जाएे घ्यू से चल्कववभी जलका पर पूचार ठीक है नोट बाशलिबप हो साथाश्यं में सारे अपने में लाप्शन का प्योंग किया जाता है तो इंपोर्टेंट तो दाती हो जोग लोटी मोटाई से नापी जाती आपको यह उप्शन नौत दोप्शन वीजमें यह सब और आप क्या करोंगे जोप्शन कर दोगे ठीक है चलिए आगे आगे धे बहुत इंपोर्टेंट ओर्टिंस बनाए हैं कि ठीके नेक्स्ट मापक के मात्रक हैं एक पेमने तीक मापक के यंतर कॉंस्य उनके पहमाने क्या उनकी इकाई जैंट प्रॉप प्रॉप यजाता है नीज जाता है न। तो सोनार से उसका उप्योग कैसा सॉनार क्या मतलब जो नहीं वाले होते हैं यूज करते हैं गहाराई बगोराए केलिए क्या चीज है निचे क्या नहीं है कोई शूनार उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है ठीक है वैसे त्रंग सोने को सुनती है दралवनी की तीवर्था ओडियो मेंट्र एनिमामेच के रूपि में क्या जाता है नेक्स्ट अप बेरोमेटर एनिमोमेटर हाइड्रोमेटर वीडियोएं वायू की गतीन पीजाती है यह ऐप्संस बनाए हुए है एक तरीके से ठीक है तो इसमें एनिमोमेटर द्वारा की जाती है सब्सक्राइब vested न है के लिए लुए के लिए किया जाता है नेक्सट यौह डिलाटार उटा डॉनिंट के लिए पईोग veg किया जाता है उस ताप के महापन में पाइरो मेट denen कसा सब किसी से नहीं नाप जाएगा तो इसके लिए एक अलग पाइरोमेटर मतलब उच ताप के मापने के लिए उप्योग उसको पूर्ण वीकिंड बोलते हैं तीक यह तिन एक कुछन एक दूसरे से तो आपको जरूर द्यान में रखने हैं नेक्स्ट है पायरीहियोमेटर सौलर रेडियेशन के लिए सौलर मतलब शूर्वी शेया वाल जो रेडियेशन ऊनको नापने के लिए पायरीहियोमेटर कव्योग किया जाता है मेनोमीटर मेनो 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 याद रखना गेसों के दबाव में मेनो मेनो ठीक है ओके नेक्स्ट रहे हैं हाइड्रोग्रोमीटर किसके रूप में किया जाता है ठीक है हाइड्रोग्रोमीटर साप एक साधरता के लिए स्प्रिंग तुला बाहर स्प्रिंग में आप अपना बाहर व चहलोज तो यह सबको पता ही होगा नेक्स्ट अउडोमेटर क्या होता है ओन्डोमेटर क्या होता है ओडियो मिल्ट अलग अलग यए ग़ोट्सट्र में उडियोद में अ पाउस्वक किया बना है अलगी वह लग धूंक मेंज तरंग का वर्भी आवरतिम्यंद़रão давноеле 12 में कि वहानू के पाई होंगे मतलब अपने मीट्र लगा होता है की में और मेटर होता है इंपौर्टिंट्न seminar ओड्यो मतलब आवाज पता लगा रहा ना आपको अवाज ओडियो ओडियो ढाने जैसे छींग याद रख लेन एक्स्रिवाप को नापने में क्या अवे दे를 हो gli तो जो इलेक्ट्रोनिक थर्मामेटर की बांती होता यह भी थर्मोर्येटर ओके इंपोर्टेंट क्यूसंस अपने यहां पर देख लिए हैं एक लिक हो जाता है तो यह साइट पर सलगता है कोई बात नहीं चलो आगे देखते हैं अगला सही सुमेलित का क्यूशन है स्टेटोस्कोप हर्दे की दवनी सुननेगे ठीक रख चाप मापने के लिए क्या यूज करते हैं कि पीद्ग्रोमेटर याद रख लेना यह थोड़ा नाम आपको अलग साल लगेगा क्यार्टोमेटर सोने की शुदता कया तो फोटोमेड्य करेट का सोना चोविस करेट का सोने का बारओ क्यार्ट्व याद हो जाएगा लाक्समेटर पार कास्के तवरतम आपने किसह से यह तरणगों दुारा प्रकास की स्तेति गयात करने में रडर होता है हीम नदी की चाल जनसंग आवरधी बोक्तम की तिवरता पर्थवि के अंदर का आप मां से रियक्टर पहमाने पर मापी जाती है तो तो अंदर का ताप मोक्तम की तिवरता से आप होता है ठीक है ओके इसके नीचे कुछ कुछन्स ओर है चलो वह भी देख लगते हैं कि सुमेलित करना सेल्चियस ताप किलोवाट आवर विदू आरच गुणांक रखत होता है आरच जैसे एक्स वाई ऐसे होते हैं पूरुस इस्त्री में तो आरच गुणांक पॉजिटिव नेगेटिव होते तो रख रहत होता है रियक्टर मापने वह कंप कहीं वुकम आपी क्या है सिस्मोग्राफ इंतर किया जाता है सिस्मोग्राफ करता बहुत साल बार बार अलग लग टाइप से कुछन्स आपको दिखाया गया है ठीक है ताकि जिली आपको याद हो जाए ऑक कि नेक्स्ट टैप वो कम वो कम का सिस्मोग्राफ देख लिया उन चाहिए अल्टीमेटर परतिरोद ओम है फेदोमेटर समुद्र की गहरा है बार बार में बार बार में लिखा गया ताकि अलग अलग तरीके से आपको याद हो जाए ठीक है नेक्स्ट सुमेलित करने वाला मैनोमेटर दावव कार्ऩी हर देगिजिके कार्डियोग्राम हाड्य कार्डियोग्राम कार्डियोग्राम याद कर लेणा यह कूशन इMPORTन्ट आपके लिए ठीक है फैनोमीटर क्योंक्र दवनी कि दिमनें फिर्ट पता लगाना जूट बोलत lagi क MARTIN तो जूट का पता लगाने के लिए पॉलिग्राफ तो जूट का पता लगाने के लिए पॉलिग्राफ जूट का पता लगाने के लिए पॉलिग्राफ जूट का पता लगाने के लिए पॉलिग्राफ यूज करते हैं पॉलिग्राफ बनता है ऐसा ऐसा ग्राफ बनने लग जात उप्योग किया जाता है तो अब मुझे लगता है इतना यहीं पर अपने को रोक देना चाहिए क्योंकि नेक्स्ट की वीडियो भी लंबा जा रहा है आप भी वह रोज आओगे तो नेक्स्ट टॉपिक मतलब अगली क्लास सेकंड क्लास में अपने यहां से करेंगे यह अंत्र